आपने अपने mobile में देखा होगा कि एक airplane mode होता है और जब हम उस airplane mode को चालू कर लेते हैं तब कोई भी signal आपके mobile में नहीं आते ठीक यही example आपको अपने शरीर में fit करना है आपको अपना ब्रह्मचरे mode on कर लेना है अपने ब्रह्मचरे mode को चालू कर लेना है और अपने काम रूपी तरंगों से कहना है कि अरे महतरमा मैं ब्रह्मचरे mode में हूँ करपिया करके आप अपना दूसरा customer ढूण लीजिए मेरे पास आने का प्रयास ना करे क्योंकि मैं free नहीं हूँ काम वासना को हम देखते हैं एक अगनी की रूप में और जब तक यह अगनी आपके शरीर में भलगी रहेगी तक आपकी दिमाग की बत्ती जलेगी ही नहीं और अगर आपको अपनी दिमाग की बत्ती जलाना है तो आपको अपनी काम वासना की अगनी को भुजाना ही पड़ेगा या तो आप वहां के हो जाएं या यहां के हो जाएं ये खिचडी वाला काम मत करों कियार थोड़ा इस पर ध्यान लगा लेते हैं और थोड़ा इस पर ध्यान लगा लेते हैं हमारे शास्तरों में काम को एक अगनी की रूप में प्रिजन्ट किया गया है और आपने एक कहावत जरूर सुनी होगी कि लोहा लोही को काटता है ठीक यही example अगर हम अपने शरीर में फिट करें तो अगर आपको अपने काम की अगनी को बुजाना है तो आपको क्रोध करना होगा और क्रोध भी एक अगनी के समान ही है यानि कि यहाँ पर आग आग को मिटाएगी जब भी आपको काम वासना सताए तब आपको करना है क्रोध अलाकि क्रोध करना बुरी बात है लेकिन ये कुछ समय की बात है एक निर्मा के विग्यापन में आपने सुना होगा कि अगर कोई दाग से अच्छे काम हो रहे है तो वो दाग बुरे नहीं है ठीक यही एक्जामपल अगर कोई क्रोध से अच्छा काम हो रहा है तो वह क्रोध करना बुरा नहीं है बच्पन में मेरी दादी बहुत कताई सुनती थी उस समय में छोटा था वही कताई मैं भी सुनता था उन कता में एक कतावाचक ने बोला था जब भी आपको क्रोध आए तब आपको करना कहें कि आपको एक तकिया लेना है और जोड जोड से उसमें मुक्के मारनी है मतलब अपनी पूरी भरास उस पर नकाल देनी है और इसका रिजल्ट यह होगा कि कुछ समय बात आपका क्रोध शांथ हो जाएगा तब बच्चा था बुद्धी उतनी ही थी लेकिन ये बात मुझे वायर लगती थी खेर आप दादी शांथ हो गई है बड़ा होड़ा हो थोड़ी सी मैचॉरिटी आ गई है उन्हें कथा बाचक कि कही गई है बात मुझे 100% सही लग रही है आप कभी भी प्रैक्टीकल करके देखना कि जब भी आपको काम वासना सताए तब आपको करना क्या है कि आपको ख्रोध करना है आपको कुछ ऐसा बोलना है कि और ये काम वासना भाग यां से क्यों मुझे सता रही है तेरी यौकात क्या है नहीं तो उस तकिये को ही अपनी काम वासना मानने और जोड जोड से उसमें मुक्य मानने है आपको गर्व करना है कि आप उस परमपिता परमात्मा की संतान है ओमी की संतान है और यहीं आपके attitude में बदलाब होने के करण आपका मन डाइवर्ट होना शुरू हो जाएगा गुसा करने से होगा क्या कि आपका मन डाइवर्ट हो जाएगा आपका मन विजलित हो जाएगा यानि कि मेन मुद्दे से हटकर दूसरे जगा पर चला जाएगा इससे आपकी काम वासना सांत हो जाएगी और ये बात मुझे अभी ध्यान इसलिए आई क्योंकि मैंने एक वैदे की लेक्चर में सोना था कि एक अगनी को दूसरी अगनी काटती है हाँ लेकिन क्रोध पे क्रोध करो तो वो बढ़ता है लेकिन एक अगनी को दूसरी अगनी काटेगी तो आपका ध्यान भठकेगा और हाँ मेरे दोस्त भाई मेरे वो 45 दिन के चैलेंज को मत भूलना क्योंकि 45 दिन बाद आपके लिए बहुत खास आने वाला है तो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही धन्यवाद